साहब राजा महाराजा के टाइम की बात थी, तो एक राजा ने आदेश दे दिया कि भाई साहब जितने भी बुढ़े आदमी हैं सबको पहाड़ी से जाके नीचे गिरा दो और हमारे को ये बुढ़े आदमी हमारे देश में चाहिए नहीं, हमारे राज्य में चाहिए नहीं।
हाँ जी। हाँ। नहीं चाहिए। बिल्कुल नहीं चाहिए।
तो भाई साहब राजा का आदेश कौन नहीं माने।
सही बात।
भाई साहब राजा का आदेश मान लिया और सब लोग वहाँ अपने अपने माँ बाप को, बुढ़े आदमी जो अस्सी अस्सी साल के, सबको पहाड़ी से जा जाके फेंकने लग गए।
ठीक है जी।
अब भाई साहब फेंकने लग गए तो ठीक है मादर चोद, लेकिन चक्कर एक पड़ गई कि एक भाई साहब माता पिता का भक्त सरवन कुमार कैसे मादर चोद ऐसा कर देंगे माँ बाप को फेंक देंगे, या उन्होंने अपने अपने को पैदा किया भाई साहब।
महाराज। हम्म।
सरवन कुमार तो भाई साहब माँ माँ बाप की सेवा में हाजिर।
हम्म।
तो उसने क्या किया कि भाई साहब अपने माँ बाप को अपने पुराना एक वो बनाया करते थे धान वान भरने का कोठा, उसके अंदर माँ बाप को दोनों को बिठा दिया और उनकी वहाँ सेवा करने लग गया भाई साहब।
नहीं फेंका। हाँ। हाँ।
तो राजा ने इस पूरे गांव वालों को बुलाया और बुला के ये बोला भाई साहब कि सबके बुढ़े आदमी गांव में नहीं रहा। हाँ साहब कुछ भी नहीं रहा, सारे के सारे बुढ़े आदमियों को मार दिया गया, पहाड़ियों से फेंक दिया गया।
हम्म।
अब वो भी गया था उसमें मीटिंग में, जो सरवण कुमार था, और उसने बोला कि हाँ साहब हमने भी फेंक दिया, हमारे पास नहीं है, हमारे माँ बाप सबको फेंक दिया। तो राजा को भी थोड़ी शंका हुई थी, लेकिन फिर यार राजा का ऑर्डर तो मान ही लिया होगा, यार छोड़ो यार इसको। तो भाई साहब उन्होंने छोड़ दिया सबको, चलो ठीक है। अब हमारे गांव के अंदर सारे के सारे जवान पट्टे हैं, जवान ही जवान है, बुड्ढों के कोई लेना देना नहीं है।
हम्म।
हम अब जवान जवान सेना भी रहेगी, जवान आदमी, जवान किसान, सब कुछ जवान ही जवान।
हाँ।
अब क्या हुआ था भाई साहब, एक प्रतियोगिता हुई थी राजाओं के अंदर।
हम्म।
अब उसने क्या किया कि भाई साहब प्रतियोगिता ये रखी गई कि भाई साहब राख की रस्सी बनानी है।
किसकी?
राख बानी नहीं होती है बानी, जो चूल्हा जलने के बाद जो लकड़ी का जो राख होती है ना, क्या बोलते हैं आपकी भाषा में उनको, राख ही बोलते हैं ना, राख की रस्सी बनानी है।
राख बोल।
अब भाई साहब सारे जवान आदमियों को बुलाया गया और दरबार में पूछा गया राख की रस्सी कैसे बनाए, कोई नहीं बना पाए, इतना दिमाग सालों में है कहाँ, जवान आदमियों में दिमाग नहीं रहता है, जोश रहता रह सकता है लेकिन दिमाग नहीं रहता है, ये फाइनल। जवान आदमी चाहे वो उड़देंगी टाइप की दादागिरी कर लेंगे लेकिन दिमाग गया तेल लेने। तो भाई साहब राजा के सामने किसी ने वो मतलब रस्सी नहीं बना पाई। अब जो सरवण कुमार था भाई साहब, अब उन्हें अपने माँ बाप से पूछा, वो छुपा रखे थे अंदर घर में, वो पूछा भाई राजा महाराज ने आज जो है प्रतियोगिता रखी थी और प्रतियोगिता के अंदर ये बोला गया था कि जो राख की रस्सी बना देगा भाई साहब उसको एक लाख रुपए दिया जाएगा, एक लाख मोहरें मतलब उस टाइम पे।
हम्म। ओ। ओके जी।
तो माँ बाप ने बोला बेटा हम हम ये चीज़ तेरे को बता तो देंगे लेकिन राजा जी आपको मार देंगे भाई साहब। कारण कारण ये है कि ये दिमाग बुजुर्गों में ही होता है, क्योंकि दरबार में जब नवरत्नों से पूछा जाएगा कि ये तेरे पास दिमाग आया कहाँ से बेटा, तो मार देगा तो मार देगा, कोई दिक्कत नहीं, दिमाग तो दिमाग होता है, बताइए बताया जाएगा उनको फाइनल में।
ठीक।
भाई साहब माँ बाप ने बता दिया कि बेटा एक रस्सी लेना और रस्सी को राजा महाराज के सामने रखना और उसको वहीं पे आग लगा देना, ठीक है। उसने ऐसे ही किया और जैसे जैसे पड़ी है वो राख की रस्सी बन गई। मैं जो राख की रस्सी बन गई तो ये तो कमाल हो गया। राजा ने पूछा भैया ये तो तेरा पहले तो इनाम ले ले तू, लेकिन सबसे बड़ा लफड़ा ये है कि इनाम तो तेरे को मिलेगा, इनाम तो तेरे को मिलेगा, लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये कि ये दिमाग दिमाग कहाँ से आया तेरे में, कहाँ से सीखा तूने?
चादर लाओ चादर। लफड़ा हो गया बहन कुत्ता बुद्धि है पूरी।
तो भाई साहब अब वो बतावे नहीं बतावे तो उसको पता चले माँ बाप छुपा रखे अंदर अंदर छुपा रखे तो मार इस माँ बाप भी मरेंगे ये भी मरेगा। अब भाई साहब सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो गई।
सही बात है।
उसने बोला कि भाई साहब मैंने कहीं से सीखा है, उन्होंने उस दिन नहीं बताया। तो अब राजा जी, राजा भी तो राजा होता है यार, उसने फिर प्लान बनाना शुरू किया कि भाई साहब प्रॉब्लम ये है कि ये बताएगा नहीं ऐसे तो, जबकि ये दिमाग इसमें था नहीं।
हाँ। हाँ।
तो दूसरे दिन दूसरी और प्रतियोगिता रखी कि एक ऐसी लकड़ी है जो चारों तरफ चारों कोने से बराबर लंबाई एक फीट की, चारों कोने होने गोल मटोल एकदम कुछ पता नहीं चल पाएगा। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि वो चारों तरफ से एक जैसी। अब उसका वजन बताना है कि इसका कौन सा मुँह है, कौन सा सिरा भारी है, लकड़ी का वजन बताना कौन सा सिरा भारी है। भाई साहब दिमाग खराब हो गया उसका। माँ बाप से वही जाके पूछा कि राजा जी ने आज दो लाख का इनाम रखा है और अब आपके <laughs> अंदर क्या बताओ कोई आइडिया।
आप क्या करोगे?
अरे बेटा बता देंगे लेकिन राजा जी तेरे को मार देंगे और उसके साथ में हमें भी हमारी सेवा कर रहा है वो बात ठीक है, हमें भी मर जाने दे तू, जो हमारे को बाहर फेंक के आ जा तू, तेरे को मरना पड़ेगा। माँ बाप ने यहाँ तक बोल दिया। नहीं माँ बाप माँ बाप को बोला कि नहीं मैं ऐसा नहीं करूँ, मैं साथ में मर जाऊँगा कोई दिक्कत नहीं। फिर भाई साहब उनके उसके आंखों में आंसू आ गए। बता दो कोई बात, मैं साथ में मरूंगा आपके, मैं आपको थोड़ी छोड़ सकता, मैं तो मेरी मेरी भक्ति में इतने दिनों की भक्ति तेल लेने चली जाएगी। तो भाई साहब फिर क्या हुआ कि बता दिया उन्होंने, बताया बेटा ऐसा ऐसा करना। तो भाई साहब लकड़ी मंगाई गई दरबार में, पहुंचा बंदा उधर, पहुंचने के बाद में पूछा लो भाई कौन आ रहा है वजन बताने के लिए। तो गया, एक बर्तन मंगाया, बर्तन के अंदर वो एक फीट की लकड़ी डाली गई और जो सिरा जो नीचे झुका हुआ था पानी में वही भारी। ये माँ बाप ने जैसा उनको बताया था बता दिया। राजा ने उसको कैद कर लिया, दो लाख तो तेरे ये पकड़, दिमाग कहाँ से आया ये बताना पड़ेगा। साहब मैं नहीं बता पाऊंगा, आप मुझे मार दोगे और और उसके जिस जिन लोगों ने ये बताया उनको भी मार दोगे आप। तो उनके लिए तो मारने का पहले आदेश था ही राजा साहब का, लेकिन फिर उन्होंने बोला कि भाई साहब प्रॉब्लम ये है कि मैं बता दूंगा, वहाँ पहले प्रॉमिस दो मेरे को, राज दरबार में मेरे को ये बताया जाए, ये कंफर्म किया जाए कि आप मेरे को मारोगे नहीं, ठीक है, और जिन लोगों ने ये बताया उनको भी नहीं मारोगे। तो भाई साहब उसने फिर दरबार के अंदर बता दिया, भाई साहब श्रीमान राजा जी आपने जिन लोगों को मारने का आदेश दे रखा था पहाड़ी से फेंकने का, मेरे ही माँ बाप हैं वो, और मैंने उनको नहीं फेंका है, और मतलब मेरे घर पे अभी भी सुरक्षित है। और उन्होंने ये दिमाग बताया था, अनुभव अनुभव माँ बाप से ही मिलता है और सीनियर आदमियों से मिलता है। आपकी इतनी प्रजा थी, करोड़ों की प्रजा थी, किसी भी पूरे शहर में, पूरे राज्य में किसी ने बता पाया ऐसा? तो उसने फिर बताया कि माँ बाप अनुभवी आदमियों के अंदर अनुभव होता है, उनमें ज्ञान होता है, अगर उनके रास्ते पे चले चले तो आदमी कभी फंसे ही नहीं। फिर राजा साहब ने उसको भी बरी किया तीन लाख मोहरे दे के, और आज से ही बुजुर्ग आदमी को कोई नहीं फेंकेगा। और जैसे ये सेवा, इसने सेवा की चोरी छुप के, माँ बाप तो माँ बाप होते हैं, माँ बाप के अलावा कोई दूसरे भी सीनियर हैं, बुजुर्ग हैं, वो सेवा के लायक तो सेवा करनी चाहिए। तो बुजुर्ग और सीनियर लोगों की सेवा करना उसी टाइम से बहुत ज़्यादा प्रचलन में आ गया कि अनुभव उनके पास होता है। अनुभव नहीं होगा तो अनुभवी आदमी अभी किसी बड़े पद पे अनुभवी को क्यों बताते, साले जवान पट्टे को बताते घोड़दंगी कर कर के लड़ झगड़ा करके भगा देंगे सब लोगों को। अरे सबको साथ में लेके चलने चलना वही आदमी सिखाते हैं जो अनुभवी होते हैं। उसी टाइम से फिर उन्होंने पहाड़ी पे फेंकना बंद कर दिया, और तभी से माँ बाप <laughs> फिर तो माँ बाप को बताया कि बेटा चलो ठीक है, तेरे वजह से इतने लोगों की अब जान बचेगी, मर गए मर गए जो तो मर गए, अब राजा के सामने कौन दादा करेगा, नहीं तो हमारे को भी <laughs> सूली चढ़ा देंगे। ये चीज़ है बड़ी दमदार।